हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मिस्टर Math यूट्यूब चैनल में। आज हम फिर एक बार आपके साथ सैनिक स्कूल क्लास सिक्स के जीएस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया था 2022 के। तो हम देखते हैं इस क्वेश्चन को, इसका आंसर, और फिर साथ ही हम इससे रिलेटेड अदर Governer Generals के बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे, ताकि अगली बार अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आए तो आप लोग ईजिली टैकल कर सको। So the question is, who was the first Governor General of Free India? The what what the question is asking, Free India मतलब 1947 से लेके 1947 से लेके 1950 तक, क्योंकि 1950 के बाद हमारा भारत देश का संविधान लागू हो चुका था। तो the correct answer C Rajagopalachari. आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सैनिक स्कूल और RMS के हमने बैच स्टार्ट किया है एक अगस्त से, ठीक है। इसमें इस बैच का ड्यूरेशन होगा पाँच मंथ। इसमें लाइव रिकॉर्डेड आपको सेशंस मिलेंगे, पाँच हज़ार से ज़्यादा PDF, one to one doubt sessions clearance हो गए। बट हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट रहता है कि कॉन्सेप्ट क्लियरिटी रहे, बच्चों को कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे। मंडे टू सैटरडे क्लासेस होंगी। आप और आपसे रिलेटेड कोई भी ऐसे स्टूडेंट या फ्रेंड्स हैं जिनको सैनिक स्कूल की तैयारी करनी है और उन्हें बोर्ड नहीं मिल पा रहा कि किस तरह से तैयारी शुरू करें, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को उन्हें रेफरेंस दें और कॉन्टैक्ट करने के लिए आग्रह करें। So let's start with the Warren Hasting. Warren Hasting जी का जो ड्यूरेशन था 1774 से लेकर 1785। ये भारत के जो मतलब ये मतलब अभी भारत देश आज़ाद नहीं हुआ है। जब बैटल ऑफ बक्सर हुई थी तो रॉबर्ट क्लाइव Governer General बने थे बंगाल के। Governer General वो बंगाल के बने थे, तो उसके बाद जब वो हटे उसके बाद इनको फोर्ट विलियम का सेकंड Governer General बनाया था, या फिर कह सकते हो फर्स्ट Governer General for India. तब बंगाल के जो Governer General था वही बाकी को देखता था, ठीक है। पहले गवर सबके Governer General अलग अलग थे, बंगाल प्रेसिडेंसी का अलग था, मुंबई प्रेसिडेंसी का अलग था, मद्रास प्रेसिडेंसी का अलग था, पर वॉरेन हेस्टिंग पहले बने जो तीनों को देख रहे थे, ठीक है। बट इनकी काफ़ी सारी इन्होंने रिफॉर्म्स भी किए, बट इनकी पॉलिसीज़ थी एक्सपनिस्ट, जिसकी वजह से इनको बाद में जाके लंदन में इम्पीच किया गया, जिसमें से इन्होंने कुछ गलत काम किए थे। रोहिला वॉर भी हुई थी जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हुआ, नंद कुमार का केस भी था, काफ़ी सारी चीज़ें थी। अवध जो उसको मिसमैनेजमेंट की वजह से इन्हें ले लिया और कुछ ऐसे कारण रहे जिनकी वजह से ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इन्हें इम्पीच कर दिया था। फिर आते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस, 1786 से लेकर 1793 तक। इन्होंने परमानेंट सेटलमेंट को सेटअप किया। जब हमारे ब्रिटिश जब ब्रिटिशर्स इंडिया पर रूल कर रहे थे तो ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू को एक्सप्लॉइट करने के लिए उन्होंने लैंड रिफॉर्म्स करे। उनमें तीन बेसिक थे, परमानेंट सेटलमेंट, दूसरा आपका बोल सकते हैं इसी परमानेंट सेटल को दूसरे नाम से जानते हैं ज़मींदारी सेटलमेंट, दूसरा रैयतवारी सेटलमेंट, रैयतवारी, और तीसरा था महलवारी।
हम इस पर एक अलग डिटेल वीडियो बना देंगे, बट अभी इस पर देखते हैं कि इन्होंने लॉर्ड कॉर्नवालिस ने परमानेंट सेटलमेंट किया और जो बंगाल के बंगाली जो लैंडलॉर्ड्स थे उनके साथ डील करी फिक्स रेवेन्यू देने की। फिर आते हैं लॉर्ड वेलेजली 1798 से लेकर सेवन 1825 तक। इन्होंने जो इंपॉर्टेंट काम किया था सब्सिडरी अलायंस, ये एक ऐसी पॉलिसी थी जिससे कह सकते हो ब्रिटिशर्स ने बहुत चालाकी से इंडियंस किंग को अपने अंडर कर लिया था। इस पॉलिसी या अलायंस के क्या था सब्सिडरी अलायंस, जिसमें ये था कि ब्रिटिश की फोर्स को आप किंग अपनी टेरिटरी में रहने देंगे, उसका एक्सपेंडिचर खर्चा ब्रिटिश फोर्सेस का सारा किंग उठाएगा और किंग जब भी लड़ाई करेगा तो ब्रिटिश फोर्सेस उनको हेल्प करेंगे। एज we know कि तब जो ब्रिटिशर्स थे वो थोड़े मॉडर्नाइज हो चुके थे, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका था, तब मॉडर्न मशीनरीज और डिसिप्लिन आर्मी इनके पास थी, जिसकी वजह से ईजिली ये वॉर जीत रहे थे। बट यही इंडियन किंग्स की सबसे बड़ी गलतफहमी थी। ब्रिटिश आर्मी ने ब्रिटिशर्स का साथ दिया और इंडियन किंग्स के साथ धोखा किया और बाद में चल के यही सब्सिडी अलायंस की वजह से हम बहुत महत्वपूर्ण वॉरों को हारे और ब्रिटिशर्स ईजिली हमें टैकल करते हुए इंडिया को जीत चुके। सबसे पहले हैदराबाद ने सब्सिडी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। लॉर्ड विलियम बेंटिक 1828 से लेकर 1835 तक। ये फर्स्ट Governer General बने इंडिया के, पूरे इंडिया के, ठीक है। इसके बाद जो एक अच्छा काम इन्होंने किया था वो तो सती प्रथा को बैन करना और इंडिया में इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट किया था। हालाँकि सती प्रथा बैन करने में राजा राम मोहन राय का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान था। लॉर्ड डलहौजी, इनको बोला जाता है मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया, क्योंकि इन्होंने रेलवे और टेलीग्राफ, टेलीफोन जैसी काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंग्स को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। हालाँकि वो जो इंट्रोडक्शन था वो ब्रिटिश अपने बेनिफिट के लिए ही किया था, बट जब इंट्रोड्यूस हो गया तो इंडियंस ने भी उसको यूज़ किया। और दूसरा जो इनफेमस काम किया था, इनका एक पॉलिसी थी, उसको बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ लेफ्ट पॉलिसी, जिसकी वजह से इन्होंने काफ़ी सारे देश भारत के राज्यों को अपने ब्रिटिश इंडिया में मर्ज कर लिया था। इस पॉलिसी में था जो भी किंग उनका बायोलॉजिकल हायर नहीं है या कोई संतान नहीं है, अगर उन्होंने किसी को अडॉप्ट किया है तो उसे वो राजा नहीं मानेंगे ब्रिटिशर्स और उस राज्य को अपने अंडर ले लेंगे। इन्हीं की वजह से झांसी की रानी और अपने 1857 के रिवॉल्ट में कूदती हैं, क्योंकि उनकी भी कोई बायोलॉजिकल सन नहीं था और उनके जो हस्बैंड थे गंगाधर राव, वो पहले ही मर चुके थे। तो जो उन्होंने बच्चा अडॉप्ट किया था वो इन्होंने मना कर दिया था कि हम उन्हें राजा नहीं मानेंगे, और जिससे वो क्रोधित हो गई और 1857 के रिवॉल्ट में बढ़ चढ़ कर उन्होंने हिस्सा लिया था। लॉर्ड कनिंग 1857 से लेकर 1862 तक। अब इस बीच में 1857 का रिवॉल्ट हो चुका था। तो अब जो पार्लियामेंट, एक बड़ा बदलाव आया कि पहले जो हम पर रूल कर रहे थे वो ईस्ट इंडिया कंपनी थी। अब ईस्ट इंडिया से पावर लेके किसके हाथ में आ गई थी? क्राउन के हाथ में आ गई। अब क्राउन हमें डायरेक्टली रूल करने की कोशिश कर रहा था और क्राउन ने पहले जो Governer General की पोस्ट थी, Governer General ऑफ इंडिया की पोस्ट थी, उसको चेंज करके Viceroy की पोस्ट में कर दिया। तो ये लॉर्ड कनिंग हमारे भारत देश के पहले Viceroy बनते हैं।
लॉर्ड मायो 1869 से लेकर 1872 तक। ठीक है, इनको मारने की कोशिश की गई अंडमान आइलैंड्स में, जब काला, जैसे पहले काले पानी की सज़ा दी थी तो ये वहाँ एक बार निरीक्षण पर गए थे अंडमान निकोबार की जेल में तो वहाँ पे एक शेर अली खान करके इंडियंस थे जिन्होंने इन पर मार मार दिया था। तो ये पहले और आखिरी Governer General बनते हैं जिसे भारत में मार दिया गया था। इन्होंने ही फ़र्स्ट सेंसस शुरू किया था। फिर आते हैं लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 तक। इनके टाइम में दिल्ली दरबार हुआ था और क्वीन ऑफ़ विक्टोरिया को केसरी हिंद की उपाधि दी गई थी एक जनवरी 1877 वर्निकुलर प्रेस एक्ट भी इन्हीं के टाइम ड्यूरेशन में आया था। लॉर्ड रिपन 1880 से लेकर 1884 तक इन्होंने डुअल गवर्नमेंट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था। इन्होंने जो पहले कंप्लीट और सिंक्रोनाइज सेंसस किए थे इंडियन ब्रिटिश टेरिटरीज के, जो कि कंडक्ट हुए थे 1881 में। इसके बाद कंटिन्यूसली बार बार हमारे सेंसस हुए, अब तक सेंसस होते आए इन्हीं के बाद। मतलब कंटिन्यूसली हर दस साल के बाद जो सेंसस हुए थे वो इन्हीं के ड्यूरेशन के बाद शुरू हुए थे। इन्होंने इल्बर्ट बिल भी इंट्रोड्यूस किया था। इस बिल में ये था कि इंडियंस इंडियंस के लिए इंडियन जजेस इंडियंस का प्रिजनर्स को सुनेंगे और ब्रिटिश जज सबको सुन सकते हैं, पर इंडियन जजेस ब्रिटिश या यूरोपियंस प्रिजनर को नहीं सुनेंगे। एक काफ़ी डिस्क्रिमिनेटरी बिल था जिसकी वजह से काफ़ी इनको ऑफेंड भी हुआ था। इन्हें father of local self government भी बोला जाता है। पंचायत जब रजाया जाता है तब यही बोला जाता है कि जब इनकी वजह से, वैसे हालाँकि इंडिया में पंचायती राज सिस्टम पहले से ही था, बट इन्होंने इसे मॉडर्नाइज करके काफ़ी रूल्स रेगुलेशन स्टैब्लिश किए थे, इसलिए इन्हें father of local self government बोला जाता है। लॉर्ड ड्यूफ्रेन, इनके ड्यूरेशन के टाइम पे इंडियन कांग्रेस का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1885 में। लॉर्ड कर्जन, बंगाल का विभाजन होता है, इन्हीं की वजह से एक महत्वपूर्ण घटना होती है। 1899 से लेकर 1905 तक इनका ड्यूरेशन था और 1905 में बंगाल का विभाजन होता है, हालाँकि 1911 में वापस वो मर्ज हो जाता है। और इन्हीं की टाइम पे स्वदेशी मूवमेंट, बंगाल विभाजन के रोकने के लिए स्वदेशी मूवमेंट शुरू किया जाता है। लॉर्ड हार्डिंग 1910 से लेकर 1916 तक, 1910 से लेकर 1916 तक। इस टाइम पे कैपिटल ऑफ इंडिया को शिफ्ट कर दिया गया कलकत्ता से दिल्ली में, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलता है हमें यहाँ पे। और जॉर्ज पंचम भारत आते हैं दरबार अटेंड करने के लिए 1911 में। और लॉर्ड हार्डिंग पर रास बिहारी बोस द्वारा एक असैसिनेशन अटेम्प्ट किया जाता है, हालाँकि ये इस अटेम्प्ट में बच जाते हैं। लॉर्ड चेम्सफोर्ड 1619 से 1621, इन टाइम पे जलियांवाला मैसेकेयर हुआ था और किम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे, रोलेट एक्ट आया, खिलाफत मूवमेंट शुरू हुआ था। काफ़ी सारे इंसिडेंट्स एक साथ हुए थे क्योंकि सारे इंसिडेंट एक, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जब जलियांवाला बाग हुआ उसको अपोज करते हुए गांधी जी और बाकी सबने अपने अपने टाइटल्स को वापस कर दिया और गांधी और साथ में ही वह जो खलीफा था, इस्लाम का जो हेड था खलीफेट, उसको भी इन जब ब्रिटिशर्स द्वारा वहाँ लड़ाई हुई और खलीफत को अपने गद्दी से हटा दिया गया। तो मुस्लिम भी ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो गए थे। तब गांधी जी के पास आए और हिंदू मुस्लिम साथ मिलकर ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक नया आंदोलन शुरू करने की मुहिम की, अपील की। तो गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट शुरू किया था। लॉर्ड रीडिंग 1921 से लेकर 1926 तक चोरा चोरी चोरा चोरी इंसिडेंस हुआ था। गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू किया था ब्रिटिशर्स को भगाने के लिए और ऐसा लग रहा था कि हाँ जल्दी हमें आज़ादी मिल जाएगी, बट एक वायलेंट इंसिडेंट अकर हो गया था यूपी के गाज़ियाबाद गोरखपुर साइड एक जगह है चोरा चोरी, वहाँ पे फेम मतलब चोरा चोरी जगह है, वहाँ पे एक इंसिडेंस हुआ था कि कुछ गाँव वाले अपने मोर्चा लेके जा रहे थे तो ब्रिटिशर्स पुलिस पुलिसकर्मियों ने उन पर हमला किया। गुस्से में आकर गाँव वालों ने उन पुलिस वालों को आ, आ, जे अपने ही पुलिस चौकी में बंद करके, पुलिस स्टेशन में बंद करके उनको आग लगा दी। तो ये एक वॉयलेंट इंसिडेंट हुआ जिससे गांधी जी बहुत आहत हुए और उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ये खिलाफत मूवमेंट अलग है, दूसरा मूवमेंट शुरू किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ठीक है शुरू किया था। और जिसकी वजह से गांधी जी ने ये इनसे ये छोरा चोरी इंसिडेंट्स की वजह से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस नहीं लिया था और काफ़ी सारे लोगों ने गांधी जी की इस बात से आलोचना की थी और गांधी जी पहली बार इम्प्रेजन भी इन्हीं के टाइम पे हुए थे। लॉर्ड इरविन 1926 से लेकर 1931 के बाद इस टाइम पे गांधी जी ने गांधी जी और इरविन के बीच एक पैक्ट होता है जिसे गांधी इरविन पैक्ट बोलता है। इसी टाइम पे भगत सिंह जी की फांसी होती है। गांधी जी और ये बहुत डिबेटेबल है कि गांधी जी चाहते तो रोक सकते थे, बट वो ऐसा कुछ हुआ नहीं, ऐसा कुछ था नहीं। भगत सिंह खुद चाहते थे फांसी पे चढ़ना ताकि और लोगों से इंस्पायर हो सकें। फर्स्ट राउंड कॉन्फ्रेंस पे जाने के लिए इंडियन नेशनल कांग्रेस को कन्विंस करने की कोशिश की जा रही थी, बट इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं मान रही थी। तब गांधी जी और इरविन के बीच पैक्ट होता है, गांधी जी को मनाया जाता है, Gandhi ji second round table conference पे जाते हैं पर उसका भी कोई हल नहीं निकलता। इसी ड्यूरेशन में साइमन कमीशन भी आता है। साइमन कमीशन को हम बॉयकॉट करते हैं क्योंकि इसमें सेवन मेंबर्स थे, सब इंग्लिश मेंबर्स थे, इंडियंस कोई भी नहीं था। तो इससे इंडियंस अच्छे खुश नहीं थे कि हमारे देश का संविधान निर्धारित करने के लिए हम इंडियंस को ही नहीं पूछा जा रहा। तो इसीलिए सबने साइमन कमीशन को बॉयकॉट किया। साइमन कमीशन को जब पंजाब में बॉयकॉट कर रहे थे तभी पंजाब में पुलिसकर्मियों द्वारा लाला लाजपत राय जी को लाठी मारी गई, जिसकी वजह से कुछ दिनों में उनकी हत्या हो गई थी, मतलब मृत्यु हो गई थी। लॉर्ड विलिंगटन 1931 से लेकर 1936 तक इनके ड्यूरेशन में सेकंड और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था, जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकला था। कॉमनवेल्थ रिजल्ट आए, ब्रिटिश पीएम रैमसे मैकडोनल्ड ने पूना पे कम्युनल अवार्ड दिए। मतलब इन्होंने बोला था कि जो इंडिया की डिप्रेस क्लास है उसे अलग से सेपरेट इलेक्टोरेट दिएंगे। बट गांधी जी आमरण अनशन पर बैठ गए और गांधी जी और अंबेडकर के बीच, गांधी जी और अंबेडकर के बीच पूना पैक्ट हुआ। गांधी जी ने बोला कि जो डिप्रेस क्लास है, शेड्यूल कास्ट या हरिजन है, वो भारत जो हिंदू समाज है उसी का हिस्सा है, वो उससे अलग नहीं है। हम उन्हें रिजर्वेशन देंगे, ना कि उन्हें अलग सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे।
लॉर्ड लिलिथगो 1996 से 1936 से लेकर 1943 तक। क्रिप्स मिशन आया जो इंडिया में विजिट किया, जिसमें संविधान और कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के लिए डिस्कशन हुआ। फिर क्विट इंडिया मूवमेंट भी इन्हीं के ड्यूरेशन में हुआ। 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ था और डू और डाई का नारा दिया गांधी जी ने। लॉर्ड वेबेल 1943 से 1947 में शिमला कॉन्फ्रेंस और कैबिनेट मिशन हुआ। Thank you. I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। हालांकि ये Governer General पूरे नहीं है, बट अभी हम डिटेल वीडियो बनाने के लिए अभी नहीं है, इतना ही काफ़ी है। जब हम Viceroy और बाकी सब देखेंगे तब हम एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। हर एक पर्टिकुलर Viceroy और General की एक पर्टिकुलरली एक एक वीडियो अलग से बनाई जाएगी। अभी के लिए इतना ही। आई होप आपको इस सेशन से, एक वीडियो से कुछ समझ में आया होगा, सीखने को मिला होगा। Thank you very much.